और वेरी गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हम इस वीडियो में counting of figure का पार्ट टू करने वाले हैं। कौन सा पार्ट करने वाले हैं? पार्ट टू करने वाले हैं। पार्ट वन में हमने आपको बताया था कि किसी भी फिगर से जो है ना वर्गों की संख्या को ज्ञात करना। इसके बाद आज के जो वीडियोस में हम बात करेंगे कि किस तरह हम फिगर में वर्गों की संख्या, कुल कुल वर्गों की संख्या और कुल आयत की संख्या को किस तरह निकालेंगे। ठीक है, आज की वीडियोस में हम इन्हीं दो टॉपिक पे चर्चा करने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें। अब पहला फिगर में आप जैसा कि देख पा रहे हैं, यहाँ पर एक फिगर दिया गया है, इसमें आपको बताना है कुल वर्गों की संख्या क्या है, कुल वर्गों की संख्या। ठीक है, तो कुल वर्गों की संख्या यहाँ पर कितनी हो जाएगी? तो सिंपली आप इसे गिन करके भी बता सकते थे, एक दो तीन चार और एक बड़ा वाला, तो आप यहाँ पे कुल पाँच बता सकते हैं। लेकिन जब आपसे पूछा जाएगा कुल आयत की संख्या, कुल आयत की संख्या, तो कुल आयत की संख्या यहाँ पर क्या हो जाएगा? कुल आयत की संख्या यहाँ पर निकालने के लिए आप सबसे पहले इसको नंबरिंग कर लीजिए, वन टू और फिर यहाँ पे हो जाएगा टू। तो इस तरह से आप इसको नंबरिंग कर लेंगे। नंबरिंग करने के बाद सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, आप इस वाले कॉलम को और इस वाले कॉलम को सिंपली आप जोड़ लीजिए। ठीक है, आप जैसे इसको जोड़ेंगे वन प्लस टू हो जाएगा, इसको इस तरह से जोड़ लीजिए और फिर फिर इस तरह से भी जोड़ लीजिए, यह भी हो जाएगा वन प्लस टू। और फिर उसके बाद दोनों को आप मल्टीप्लाई कीजिएगा तो three into three into nine हो जाएगा यहाँ पे। तो यानी यहाँ पे कुल आयत की जो संख्या है वो नाइन हो जाएगा। कुल आयत की संख्या नाइन है। यहाँ पे दोस्तों ये बात ध्यान में रखना है कि कुल आयत की संख्या नाइन है, ना कि केवल आयत की संख्या। यदि आपको पूछ लिया जाए कि केवल और केवल आयत की संख्या कितनी है, केवल आयत की संख्या बताइए, तो केवल आयत की संख्या यहाँ पे नाइन में वर्ग की संख्या को घटा देना है, यानी केवल आयत की संख्या जो यहाँ पे चार होगा। यहाँ पे केवल और केवल आयत की जो संख्या है वो चार है। ठीक है, उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए हम एक दूसरे एग्जाम्पल से आपको समझाने का प्रयास करते हैं। हमने दूसरा फिगर लिया है, इस फिगर में हम बताएंगे कुल आयत की संख्या, कुल वर्गों की संख्या, ठीक है, और उसके बाद हम ये भी बताएंगे कि केवल और केवल आयत कितनी है। तो सबसे पहले हमने आपको सिखाया है कुल वर्गों की संख्या निकालना। तो आप यहाँ पे सबसे पहले निकालेंगे कुल वर्गों की संख्या। तो कुल वर्गों की संख्या निकालने के लिए हमने आपको बताया था कि आप इसको काउंट कर लीजिए, वन टू थ्री फोर फाइव। उसके बाद आप इसे भी काउंट कर लीजिए, टू थ्री फोर फाइव। इसके बाद आपको करना क्या है, आप अंतिम दोनों छोर के नंबर को ले लीजिए, उसके बाद सब में एक एक कम करते जाइए। जब आप सब में एक एक कम करते जाएंगे तो एक एक समय ऐसा आएगा कि आपको वन मिल जाएगा। जब किसी का जब किसी भी सीरीज़ में वन आ जाए तो आपको वहाँ पे रुक जाना है, उसके आगे नहीं जाना है। उसके बाद सिंपली आप इसको सॉल्व कर लीजिए।
जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर कुल आंसर जो है निकल कर आपको यहाँ पर जो है कुल आंसर निकल कर 55 आ जाएगा। जब आपका ये 55 आ जाएगा तो ये आपका कुल वर्गों की संख्या हो गया। उसके बाद हम आपको बताएंगे कि आप कुल आयत की संख्या किस तरह निकाल पाएंगे। आपको बताना है कुल आयत की संख्या। आयत निकालने के लिए हमने आपको बताया था कि सभी को जोड़ लेना है ऊपर वाले कॉलम में और नीचे वाले को भी सभी को जोड़ लेना है और उन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर देना है। तो ये किस प्रकार होगा देख लीजिए। जब आप इसे जोड़ेंगे तो पाँच चार नौ तीन बारह दो चौदह और एक पंद्रह, तो ये ऊपर वाले कॉलम को जोड़ने पर पंद्रह आ गया। इस तरह से जोड़ने पर भी आप जोड़िएगा तो यहाँ से भी पंद्रह आएगा। जब आप पंद्रह को पंद्रह से गुना करेंगे तो टोटल हो जाएगा दो सौ पच्चीस, यानी कुल आयत की संख्या जो है वो हो जाएगी दो सौ पच्चीस। लेकिन अगर आपको सवाल में पूछ लिया जाएगा केवल आयत, केवल आयत अगर पूछ लिया जाए तो इसके लिए आपको दो सौ पच्चीस में कुल वर्गों की संख्या जो है उसे माइनस करना होगा। जब आप दो सौ पच्चीस में कुल वर्गों की संख्या को माइनस कीजिएगा तो आपका जवाब हो जाएगा एक सौ सत्तर। दोस्तों, केवल आयत में निकालने के लिए कुल आयत की संख्या में कुल वर्गों की संख्या को इसलिए माइनस किया जाता है क्योंकि वर्ग जो है एक आयत कहलाता है, ठीक है। लेकिन जब हमें केवल और केवल आयत के बारे में पूछा जाता है इसलिए हम कुल वर्गों को, वर्गों की संख्या को जो है उसमें घटाकर बताते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.